Hi, welcome back. इस वीडियो में आप देखेंगे कि javascript कोड को अपने mobile पर कैसे लिखते और एग्जीक्यूट करते हैं। एसपीसी के एप्लीकेशन को ओपन करिए और प्रोजेक्ट सेक्शन पर जाइए। ये आप already HTML plus bootstrap project create करते वक्त कर चुके हैं। प्रोजेक्ट ES8 system JS को सिलेक्ट करिए। ये आपके already existing HTML plus bootstrap project के नीचे एक नए प्रोजेक्ट फोल्डर को क्रिएट कर देगा। इस फोल्डर के अंदर आप कुछ डिफ़ॉल्ट फाइल्स को देखेंगे। अगर आप index.html फ़ाइल को ओपन करेंगे तो आप देखेंगे कि स्क्रिप्ट टैग्स के अंदर config.js रिटर्न है। इसका मतलब है कि आप जो भी कोड लिख रहे हैं, उसे config.js फ़ाइल के अंदर ही लिखना होगा। नोट करिए कि मैं किसी भी फ़ाइल को डिलीट नहीं करूँगा और अपना कस्टम जेएस कोड इन फाइल्स के अंदर ही लिखूँगा। अगर आप चाहें तो आप इन फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं और अपना खुद का फोल्डर स्ट्रक्चर बना सकते हैं, पर इससे अननेसेसरी कॉम्प्लिकेशंस आ जाएँगी और आपको लिंकिंग को भी चेंज करना पड़ेगा। तो अब चलिए config.js फ़ाइल को ओपन करते हैं। अगर इसमें कोई डिफ़ॉल्ट कोड है तो हम उसे डिलीट कर सकते हैं और स्क्रैच से अपना खुद का कोड लिख सकते हैं। तो चलिए हेलो वर्ल्ड प्रिंट करने के लिए अपना पहला प्रोग्राम लिखते हैं। पहले एक वेरिएबल abc को डिफाइन करते हैं और उसकी वैल्यू को हेलो वर्ल्ड असाइन करते हैं। अब इस वेरिएबल को प्रिंट करने के लिए हम document.write को यूज़ करेंगे और उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर वेरिएबल का नाम लिखकर स्टेटमेंट को सेमीकोलन से एंड करेंगे। चलिए कोड को रन करते हैं। वोला, कोड सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया है और आप उसका आउटपुट देख सकते हैं। चलिए एक और कोड को ट्राई करते हैं। इस बार हम कुछ कैलकुलेशंस करेंगे। Let abc equal to two semicolon, abc star star equal to five semicolon, document dot write bracket open abc bracket close semicolon. यहाँ पर हमने एक्सपोनेंशियल इक्वल टू ऑपरेटर को यूज किया है। आप इस मॉड्यूल के सेकंड टॉपिक में इस ऑपरेटर के बारे में और फाइंड आउट कर सकते हैं। ये ऑपरेटर एबीसी की एग्जिस्टिंग वैल्यू को उसी से पाँच बार मल्टीप्लाई करता है और फिर उसे न्यू रिजल्ट को रीअसाइन कर देता है। तो एबीसी हो जाएगा टू की पावर फाइव जो होता है थर्टी टू। चलिए कोड को रन करके इसे कंफर्म करते हैं। देर यू गो, हमारा कोड सही से काम कर रहा है। अब ऐसे ही आप javascript मॉड्यूल के रिमेनिंग कोड को खुद से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ऑल्सो, जैसे कि मैंने प्रीवियस मॉड्यूल में मेंशन किया था, असाइनमेंट को कंप्लीट करने के लिए आपको पहले लिखी हुई HTML, CSS और php फ़ाइल को इंपोर्ट करना होगा, जिसे आप इंपोर्ट फाइल्स ऑप्शन को सिलेक्ट करके कर सकते हैं। Well, that was all in the video.